तो भाई ये है वो KTM की छोटी सी क्यूट सी मोटरसाइकिल 250 सीसी की ड्यूक, जो कि बहुत सारे लोगों की आज की डेट में ना फेवरेट पसंद बन चुकी है, क्योंकि एक तो बजट के अंदर आ रही है और ड्यूक का ये वाला मॉडल मिल रहा है इसमें, लेकिन इसके अंदर काफ़ी सारी प्रॉब्लम है। लेकिन सबसे पहले वो ड्यूक का जो साउंड है ना वो सुनते हैं। देखो KTM का भाई ऐसा सही साउंड है, पीछे से भी काफ़ी गुड लुकिंग मोटरसाइकिल है नो डाउट, लेकिन छोटी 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 सी चीज़ें हैं इसके अंदर, जैसे कि ऊपर से देखोगे तो पेट्रोल टैंक बहुत छोटा है इसका, जैसे सीट हो गई, ये चीज़ें इसकी जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब कॉम्पैक्ट कॉम्पैक्ट सी बना रखी है। तो अगर आप ये मोटरसाइकिल लेना चाह रहे हैं तो आपको जानना चाहिए कि इसके अंदर क्या बुराइयां हैं और क्या अच्छाइयाँ हैं। तो चलो इसके ऑनर से मिलते हैं। ये आ, कब लिए और कितनी चला ली?
ये मैंने लिया है दशहरा पे ट्वेंटी फोर्थ। हाँ जी।
दशहरा पे ले लिए। और यार ये बेसिकली है तो खूबसूरत KTM है, इसकी अगर यहाँ से अगर देखा जाए इसका फेस तो बहुत ही मतलब ना खूबसूरत सी कॉम्पैक्ट सी मशीन बना रखी है। ये कितनी की आ रही है ऑन रोड?
ये ऑन रोड दिल्ली पड़ रही है two seventy four.
Two two seventy two की पड़ रही है। तो टू सेवेंटी टू में तो और भी बहुत सारे ऑप्शन थे, फिर यही क्यों ली?
टू फिफ्टी सेगमेंट में इसे कोई बीट नहीं कर सकता।
हाँ ये तो है, लेकिन 272 के अंदर तो भाई और भी बहुत बड़ी बड़ी मशीन्स हैं, तो फिर यही नेके, ने, Naked Street क्यों लिया आपने मोटरसाइकिल?
ये तो है। ये तो है। मतलब मेरी दो चॉइस थी, एक थी थ्री नाइन्टी जो थोड़ा आउट ऑफ बजट चली गई थी, और ये टू फिफ्टी बची थी लास्ट।
हाँ ओके,
टू हंड्रेड जाना नहीं था क्योंकि इससे पहले मेरे पास एक मतलब वन सिक्सटी सेगमेंट की थी, Apache R T R one sixty four भी थी वो, और उसके बाद मेरा टू हंड्रेड लेने का नहीं था मन कि ड्यूक टू हंड्रेड लो, फ़ायदा नहीं है, वो आउटडेटेड सी होने लगी थी अब।
आउटडेटेड सी हो गई। तो इस पे आ गया मन। सबसे बड़ी ऐसी चीज, इन्होंने दो लाख पचहत्तर हजार रुपए दिए,
टू सेवेंटी फोर।
टू सेवेंटी फोर, पिछहत्तर ही मान लो यार, टू सेवेंटी फोर के अंदर सबसे बड़ी ऐसी एक जो मुझे चीज लग रही है, पास आके दिखाओ, ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसका ब्लैक एंड व्हाइट दे दिया यार इन्होंने, कितना बुरा किया है ये यार।
हाँ जी।
दो लाख पचहत्तर हजार रुपये ले रहे हो, कम से कम कुछ बढ़िया सा दे देते। इसके अंदर लाइट किस कलर की जलती है? ऑरेंज, वाइट, वाइट जलती है ना, लेकिन यार कलर दे देते हजार दो हजार रुपये और, और लेके थोड़ा सा अच्छा भी लगता है।
इसमें नहीं, वो वाइट है। करोल बाग में मॉडिफिकेशन हो जाएगी इतनी भी।
<laughs> थ्री नाइनटी वाला लग जाएगा इसमें,
कपलर बिल्कुल सेम है ऑलमोस्ट।
सेम है कपलर तो कंसोल सेम है।
हाँ। हम्म।
अच्छा यहाँ आओ, इधर आओ, अगर किसी को ये हटा के और 390 वाला लगाना हो तो वो भी जुगाड़ से लग सकता है इसमें 250 वाली के अंदर, है ना।
हाँ जी। बिल्कुल सेम है सारा, मतलब कि असेंबली इसकी पूरी सेम है, बस डिफरेंस ये है कि ये एलसीडी है और वो टीएफटी है।
वो वो टीएफटी मिलेगा, वो कलर मिलेगा, उसके अंदर थोड़े बहुत किलोमीटर जीरो से आ जाएगा, एक किलोमीटर होंगे तो आप लोग देख सकते हो।
थोड़े बहुत आ रहे हैं, जैसे लॉन्च कंट्रोल है उसके अंदर और ट्रैक्शन वो दिखेगा, चलेगा नहीं।
हाँ वो दिखेगा लेकिन चलेगा नहीं। हाँ दिखेगा लेकिन चलेगा नहीं, लेकिन खूबसूरती बढ़ जाएगी। एक बार इधर बैठ के दिखाओ उस पर कि ये कैसी लगती है मोटरसाइकिल। आपकी हाइट जो है मेरे ऑलमोस्ट बराबर ही है, और जो बाइक है ये बहुत ज़्यादा क्रिस्प एग्रेसिव लगती है, आगे से ऐसा लगता है जैसे कोई ना कोई गुस्से में खड़ा हुआ है ना।
ये ऐसी है भाई इसे भगाने का ही मन करता है, मतलब इसे कंट्रोल वे में नहीं चला सकते।
कॉलेज में हो या जॉब कर रहे हो अभी?
मैं अभी जॉब कर रहा हूँ।
जॉब कर रहे हो तो ऑफिस के अंदर क्या लोगों ने बोला नहीं जिस दिन लेके आते अरे भाई ये क्या लेके आ गया, ये तो अच्छा लगा।
हाँ, ऑफिस के अंदर सबने पहले एक तो ना इसका लुक जो दिया वो थोड़ा बहुत सुपर ड्यूक से इंस्पायर है, जो प्रीवियस वाली थी।
हाँ ये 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 चीज़ निकाल दी ना इन्होंने, ये ये ये, ये कर दी ना आगे।
हाँ जी, ये हो और तो थोड़ा बहुत सुपर ड्यूक से इंस्पायर है, तो इस वजह से अच्छी लगती है ये वाली, मतलब 250 सेगमेंट में डोमिनार है, डोमिनार थोड़ी आउटडेटेड चली जाती है।
हाँ।
और और एक दो है उसका मतलब जिक्सर है, जिक्सर इतनी खास है नहीं क्योंकि इसमें ना पिकअप है ना माइलेज है ना top speed है, कुछ भी लुक्स भी नहीं है।
लुक्स भी नहीं है फिर यार। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बंदों की लुक्स ही होते हैं। फिर?
और बस इसमें क्या है कि पिकअप भी पावर भी अच्छी है और लुक्स भी अच्छे हैं और KTM है आफ्टर ऑल मतलब छपरी नहीं कह सकते KTM है after all
हाँ। thirty one B H P produce कर रही है।
और twenty five newton metre torque
25 newton metre torque दे रही है तो 30 bhp बेसिकली ऐसी मोटरसाइकिल जो होती हैं, ये भगाने के लिए होती हैं तो हाई स्पीड के लिए होती है। थर्टी bhp इन्होंने निकाल दी टॉर्क थोड़ा सा कम कर दिया है। तो जिनको टॉर्क की मोटर चाहिए, उनके लिए नहीं होती है वाली, ये होती है भगाने वाले लोगों के लिए, जिनको स्पीड चाहिए भैया, एकदम से निकलते भी भाग गई है ना।
भगाने।
तो रोड वोड पे रेड लाइट वेड लाइट पे टू फिफ्टी सीसी के सेगमेंट से ये बहुत अच्छा दे रही है का, काम कर रही है।
हाँ टू फिफ्टी सेगमेंट में इससे इसको कोई बीट नहीं कर सकता।
ऑब्वियस है वो तो क्योंकि थर्टी बी आ गई ना फिर बीच में।
ऑब्वियस हम्म और बहुत चीज़ें जैसे इसमें क्विक क्विक शिफ्टर है और
हाँ दिखाना एक बारी। अच्छा तो क्विक शिफ्टर्स का काम करता सही?
क्विक शिफ्टर हाँ क्विक शिफ्टर है और डाउन भी है अप डाउन दोनों है।
हाँ। हाँ ब्लिपर भी है शिफ्टर भी है।
हाँ जी शिफ्टर भी है और स्लीपर क्लच भी आती है इसमें।
और ये बढ़िया सी चीज़ है जो इसका जो क्लच है ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगता है मेरे को है ना? क्लच बहुत सॉफ्ट है।
हाँ जी और
कि, कितनी चला ली है अभी
अभी ये एक हज़ार पैंतीस।
एक हज़ार पैंतीस चली। माइलेज कितनी दे रही होगी?
माइलेज हमने एक दिन टेस्ट करा था इसका माइलेज तो थर्टी के अराउंड दिया था दिल्ली में।
तीस किलोमीटर की दे रही है माइलेज और वो भी कैसे मतलब आपने थ्रोटल दे दे के टेस्ट किया था या फिर?
हाँ जी। मतलब जब जैसे नॉर्मल आप चलते हो एवरेज हाईवे पे भी चल रहे हो सिटीज़ में भी चल रहे हो ट्रैफिक में भी चल रहे हो तो उसमें तीस का मिक्स में।
मिक्स में। और मान लो अगर कोई बंदा इसको घुमाने के लिए लेके चले जाए हाईवे पे तो क्या होगा?
हाईवे पे तो फिर आराम से, अब वो डिपेंड करता है आप थ्रॉटल किस हिसाब से दे रहे हो।
अच्छा।
अगर आप थ्रॉटल एकदम खींच के दे रहे हो तो फिर ये तो तीस से भी नीचे चली जाएगी। बट फिर ये ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी एट के आसपास आ जाएगी।
और मैक्सिमम ये कितना दे, दे सकती होगी?
मैक्सिमम थर्टी फाइव थर्टी six उससे ऊपर नहीं जाएगी आराम से।
दे देगी? थर्टी फाइव दे देगी? तो यार फिर एक ड्यूक ऑन करना पैंतीस किलोमीटर की माइलेज भी निकाल लेना।
हाँ जी। हम्म,
मान लो अगर आपको माइलेज का शौक है और निकाल लिया आपने तो पैंतीस किलोमीटर की माइलेज भी निकाल लेना तो काफ़ी बढ़िया सा पैकेज है ये है ना?
हाँ जी।
आ जाओ इधर। अब यार ये बताओ ये छोटी छोटी सी लगती है बाइक ऊपर वाले फ्रेम से दिखाओगे तो टैंक वगैरह इसका बहुत छोटा सा है। टैंक कितने लीटर का है ये?
ये फिफ्टीन लीटर का है।
फिफ्टीन लीटर का टैंक है लेकिन लगता बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट है नहीं?
हाँ जी।
है ना? सीट वगैरह इसकी ठीक है ये फ्रंट सीट तो मेरे को खैर बढ़िया सी लगती है। रेयर सीट के बारे में क्या ख्याल है?
रियर सीट का जितने भी पिलियन बैठे हैं उन्होंने थोड़ा सा वही कहा है कि ये थोड़ी सी हार्ड है।
हार्ड है?
मेरी सिस्टर भी बैठ सिस्टर भी बैठी है तो उसने उसके अकॉर्डिंग वो कहती है कि मेरे अकॉर्डिंग मैं इस पर लॉन्ग टूर पे नहीं जा सकती।
हाँ। हाँ ऑब्वियस है यार क्योंकि पास से अगर दिखाओगे तो बहुत ज़्यादा पतली है और वैसी सी है मतलब इसके अंदर स्पंज कम है।
हम्म। हम्म।
लेकिन हाँ जो इन्होंने नई वाली जो सस्पेंशन दी है ना ये सस्पेंशन ये बहुत बढ़िया मोनोशॉक यहाँ पे लगा रखा है सिंगल। तो इसकी जो सस्पेंशन है वो काफ़ी सॉफ्ट सी कर दी है इस वाली केटीएम में जो पहली वाली में हार्ड होती थी।
अब इसमें ये भी कर देना सीट हाइट कम अगर आप प्रीवियस वाली ड्यूक टू फिफ्टी देखेंगे उसमें हाइट थोड़ी ज़्यादा है।
हाँ। यहाँ यहाँ तक होती थी ऊपर।
हाँ हाइट ज़्यादा है।
ऐसे लगता था थर्ड फ्लोर पे चढ़ के बैठा बंदा यूँ ऐसे।
ये भी और आपकी ये पिलियन की भी हो गई, जो राइडर की हो गई, ये भी सीट हाइट ज़्यादा थी।
हाँ।
अब इन्होंने क्या है ऑफसेट दे दिया है, तो जिससे सीट हाइट तो कम हो गई है, पर ग्राउंड क्लियरेंस उतनी ही है जितनी प्रीवियस वाले की थी।
हाँ। अच्छा। हाँ तो मतलब ग्राउंड क्लियरेंस से नहीं खेले ऑब्वियस है।
ग्राउंड क्लियरेंस से नहीं खेले वो।
तो ग्राउंड क्लियरेंस से मेरे को याद आया अभी तक जैसे स्पीड ब्रेकर स्पीड ब्रेकर होते हैं तो ये बैंड पाइप कहीं पे लगा या फिर कुछ प्रॉब्लम आई तो?
हाँ ये थोड़ा इसमें इम्प्रूवमेंट का है, इनको देना चाहिए, क्योंकि इंडियन रोड्स के हिसाब से इसमें बहुत चांसेस है कि पत्थर लगेगा लगेगा लगेगा।
लगेगा। बेस्ट प्लेट वगैरह भी नहीं दी है कोई इंजन का
बेस्ट प्लेट आपकी 390 में आती है, इसमें आती नहीं है।
और इसके अंदर लगानी हो तो अगर क्या करेंगे?
वो तो फ्यूचर में आएगी तो फिर देखेंगे, अभी तक तो नहीं आई।
आई नहीं अभी तक।
एसेसरीज तो ऐसी मार्केट में कुछ भी नहीं है अभी।
हेडलाइट का हेडलाइट इसकी क्या कैसी शार्प है? रात को मतलब लगता है कि ठीक है इनफ है।
हाँ रात में तो बहुत अच्छी लगती है रोड प्रेजेंस।
हम्म, नहीं मतलब रोड पे जैसे पा, पानी वानी गिरा हुआ हो बारिश हो रही हो।
हाँ अच्छी है, बट अकॉर्डिंग टू अगर मैं अपाची से कंपेयर करूँ जो मेरे पास थी, उससे थोड़ी सी कम है,
उ, उस, अच्छा उस उससे कम है।
उससे कम है। वो उसकी हेडलाइट अच्छी थी, मेरे पास 160 थी फोर we.
अपाची कौन सी थी आपके पास? 160 ठीक है फोर वी ओके अब इसकी जो टेल लैंप है ये भी बहुत बढ़िया भैया टायरों का जो साइज़ है वो भी बहुत बढ़िया है टायरों का कलर कंट्रास्ट भी बहुत बढ़िया है टायरों का जो ट्रैक्शन है वो भी बहुत बढ़िया से दे दिया इन्होंने। इस बार ये वाले फिंग्स भी दे दिए जिससे कि कीचड़ मिट्टी ऊपर नहीं आएगी ये प्लस पॉइंट हो गए। अब यार कुछ बता दो अपने हिसाब से कि आपको क्या लगता है कि पॉइंट ऑफ़ इंप्रूवमेंट होनी चाहिए इसमें।
पॉइंट ऑफ वाइब्रेशंस है इसमें, नो डाउट वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा तो नहीं कह सकते, मिनिमल है पर है।
वाइब्रेशंस कितनी है? बहुत ज़्यादा। चलाते हुए या खड़ी में भी है?
खड़ी में है, मतलब आप चलाओगे तो भी है और चला खड़ी में भी है, दोनों में।
खड़ी में भी है? आना दिख दिखा। अगर इस इसको एक बार स्टार्ट किया जाए। ओके एक तो ये मेरे को इसका इग्निशन स्विच बहुत बढ़िया लगता है ना। और हाँ हाथों पे तो आती है है ना? हाँ हाथों पे आएगी यहाँ आएगी पैरों पे आएगी मतलब पूरी बाइक में ये तो हर हर जगह ही फील होगी आपको।
हाथों पे भी आती, बाइक
लेकिन अगर इस वाइब्रेशन से थोड़ा थोड़ा इग्नोर कर दिया जाए तो आपके लिए ये फिर बढ़िया सी चीज़ है।
बेस्ट है।
और और, और क्या लगता है इसके अंदर handling कैसी है?
handling तो बहुत अच्छी है, ठीक बहुत अच्छी है।
handling बहुत बढ़िया हो गई। पिकअप टॉर्क
पिकअप तो ऑब्वियस थर्टी बी एच पी है और टॉर्क भी ठीक ठाक है, पच्चीस एन एम का, तो अच्छा पिकअप है।
हाँ। पच्चीस एमएम का टॉर्क ठीक ठाक है।
हाँ।
सिटी टू सिटी जैसे सिटी टू सिटी क्या यार ऑफ़िस जाना अगर मान लो आपको तो इतना ठीक है है ना जिसके अंदर आपको माइलेज मिल जाए कम बजट की भी मोटरसाइकिल हो और ठीक ठाक सी हो।
हम्म। हम्म। हाँ जी।
एक चीज़ मुझे ऐसी लग रही है इसके ऊपर ये ब्लैक ब्लैक सा क्या हो रहा है? ये आपने कुछ किया हुआ इस पर अच्छा हाँ।
ये ये मक्खियों का है। ये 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 लेमिनेशन हो रखी है इस पे पूरे टैंक पे।
ये आ, कराई हुई है बाहर से?
हाँ जी, बाहर से कराई है ये, मैंने लेने के जस्ट अगले दिन ही लेमिनेशन इस पे कराई थी, क्योंकि हमारे इधर बच्चे थोड़े शैतान हैं।
अच्छा अच्छा चलो जिस <laughs> तो बच्चों से कुछ भी कर लो। अच्छा और क्या पॉइंट ऑफ़ व्यू लगता है जो हीट है वो?
इसमें एक डिफेक्ट आया था जो पीछे से ही आया था, जो लेमिनेशन कराते टाइम पता चला था, यहाँ पे ना टैंक में बेंड आया था।
हाँ क्या चीज़? अच्छा।
हाँ, ये टैंक में बेंड है, इसलिए लेमिनेशन उठ गई है यहाँ से।
हाँ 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 बैंड है ये तो।
हाँ जी, तो ये हमने जब, क्योंकि लेमिनेशन नहीं थी तो अब पता भी नहीं चला, क्योंकि ऐसी जगह है जहाँ पे पता भी नहीं चलेगा, ऐसे अगर ढंग से एकदम गौर से कोई देखे तब जाके पता चलेगा, या अनटिल अनलेस इस पर लेमिनेशन हो।
हाँ। हम्म हाँ। ये तो चलो एक मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो गया।
हाँ जी।
बाइक के अंदर हीट का इशू है कोई?
नहीं, हीटिंग का तो नहीं है। टू फिफ्टी सी सी और के टी एम है, के टी एम में तो हीटिंग का इशू रहता ही रहता है।
हाँ।
अब है थोड़ा बहुत तो है, थोड़ा बहुत है, ज़्यादा नहीं है।
थोड़ा बहुत है। इसके अलावा कोई अगर ये बाइक लेना चाह रहा हो तो उसको कुछ और सोचना चाहिए या फिर चले आना चाहिए इसके लिए?
नहीं, डेफिनेटली इसको प्रेफर करना चाहिए अगर टू फिफ्टी सेगमेंट में आप जा रहे हो।
और अगर ऐसी नेकेड स्ट्रीट लेनी हो तो क्या बोलते हो?
बिल्कुल बिल्कुल, अगर आपका बजट है थ्री नाइन्टी जाओ, वरना अगर टू फिफ्टी तक है तो आप टू फिफ्टी में जा सकते हो।
है ना? हाँ। क्या इंस्टाग्राम यूट्यूब पे भी हो कुछ हो?
मेरा नहीं, मैं वैसे तो कुछ नहीं हूँ, पर वीडियो डालता हूँ इंस्टाग्राम पे।
चलो इनका इंस्टाग्राम हम लिंक दे देंगे आप देख सकते हो।
हाँ जी।
Thank you so much for your time and effort यार बहुत ही अच्छी motorcycle है ये। मेरे को बहुत पसंद थी एक ज़माने में लेकिन बट अब क्या करें अब बाइकिंग का शौक थोड़ा सा कम हो गया लेकिन KTM जैसी बाइक ना बस कोई बनाए बनाते नहीं है पता नहीं क्यों। बस थोड़ा बहुत अपना साउंड ठीक कर लें बस।
और मैं एक इसका प्लस एक इसका प्लस पॉइंट बताता हूँ।
हाँ।
आप अगर एफ़ जेड के ब्रेक पैड पता करोगे मार्केट में तो वो चौदह सौ रुपये के आते हैं विदाउट लेबर चार्ज।
हम्म।
हमने इसके ब्रेक पैड पता करे थे आगे पीछे के, तो वो thousand rupees with labour charge थे।
ब्रेक पैड्स यहाँ होते हैं।
हाँ जी।
हाँ तो ये कितने के?
आगे आगे पीछे के थाउज़ेंड विद लेबर।
आगे पीछे के थाउज़ेंड पाँच सौ रुपये का एक पाँच सौ रुपये का मतलब दो।
हाँ। हाँ with labour charge।
With labour charges अरे वाह यानी कि इसकी जो maintenance होगी वो कम होगी।
कम है।
कुछ सर्विस कॉस्ट का आइडिया है?
हाँ, फर्स्ट सर्विस हो चुकी है इसकी।
कितने की हुई है?
सत्रह सौ पचास पच्चीस रुपये की हुई है।
सत्रह सौ पच्चीस उसमें क्या क्या डाला है?
ऑयल चेंज हुए हैं जो नॉर्मल फर्स्ट सर्विस में ऑयल चेंज होता है बस, और थोड़ा बहुत चेन में ल्यूब्रिकेशन होता है बस।
हाँ। तो अभी तक आपकी जो लेबर कॉस्ट थी वो नहीं है इसमें लेकिन जब लेबर कॉस्ट आ जाएगी तब?
अभी तक तो नहीं है। तब अभी लेबर कॉस्ट तो इसकी आने में बहुत टाइम लगेगा, सोलह हज़ार रुपये के बाद आएगी, क्योंकि इसका सर्विस इंटरवल पहला तो थाउजेंड पे है, उसके बाद एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे है, देन थर्ड जो है वो सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे है।
हाँ। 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 अच्छा अभी तो मतलब बहुत है।
बहुत टाइम है अभी लेबर।
<laughs> इंजॉय करो फ्री की लेबर और फ्री फ्री का सब कुछ। बहुत ही बढ़िया लगता है मेरे को जब भी मैं ऐसे ऑनर से मिलता हूँ जो कि ट्रू चीज़ें बताते हैं।
हाँ जी।
तो और जिनके साथ में जो एक्सपीरियंस बीता हुआ होता है वो आपको पता चलता है और उससे आप एक प्लान बना सकते हो कि motorcycle या कार अच्छी है या फिर नहीं।
बिल्कुल।
थैंक यू यार thank you so much for time and effort मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
Welcome.